हाई गाईज तो आज मैं आपको चीखाऊंगे सालेट बनाना तो सालेट बहुत जादा एजी और आज मैंने इसको बहुत ही कम सामान से बनाया है तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं और अगर आप चैनल पर आए हो नियूद तो प्लीज सब्सक्राइब करके जाना अब वीडियो को जिर्व लाइक करने ना तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सालेट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक गाजर एक प्याज मुली और यह नीम्बू ले लिया है नीम्बू हरा है थोड़ा सा पर आप पीला नीम्बू ही ले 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 ना प्याज को आप बहुत ही बार एक बार किसी मशीन से या फिर अपने हाथों सी चाखों से काट लीजिए मैंने आपर मशीन से कट कर लिए प्याज अब हम गाजर को भी कट कर लेंगे कुछ इस तरीके से जिसला कि आपको वीरे में दिखिए नहीं ज्यादा पतला नहीं ज्यादा मोटा और कुछ इनका साइज ऐसा हो थोड़ा लंबा लंबा ही रखेंगे हमारी गाजर कट के रेड़ी हैं ऐसे ही हम मूली को भी कट कर लेंगे हम नीमो को काट लेंगे बीच में से दो साइज करके और अब प्लेट लें जिसमें आपको डेकोरियेट करना हो तो हम आधी साइड पर मूली लगाएंगे आधी साइड पर गाजर लगा देंगे कुछ इस तरीके से जिसला कि आपको वीडियो में दिखी रहा है अब हम प्य की से याद लगा देंगे बीच में इसके बाद बीच में एक नीमो रगने और इसके उपर एक प्यास रगने इसके बार आप काले यानव डाल दीजै चार्क में साया डाल दीए अगर वीडियो चले वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो तो सब्स्राइब और प्लीज कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी और यहीं बताना कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस चीज की चाहिए जल्दी वीडियो की अपनी न्यू वीडियो में तब तक के ल बाइ